येलो फ्रेंट आपको सब्साओ अथ है मेरे यूटिब चनल टेक वर्ल्ड में फ्रेंट मैं आज आप सबको बचाऊंगी अब बिगमिधास वेंडर आप में ओर तो मुबल्स कैसे रिजिस्ट्र कर सकते हैं तो इसके लिए आपको बिजमिदास vendor app इंस्टाल करना है प्लेस्टोर से कि मैंने इंस्टाल कर लिया है अब ओपन कर लूँगी फेंट आपको यह दो आप्शन्स पुछा जाए सा एक है create your account एक है click here to login फेंट आप मौब इजमिदास में नए है आपने अभी तक अकॉंट create नहीं किया तो आप create your account पर click कर सकते हैं गर आप अपका अकॉंट पहले से ही जिजमिदास vendor app में है तो आप यहाँ लॉग इन पर भी click करके अपका mobile नंबर और password डालके results नहीं हो सकते हैं तो मैं यहां create your account पर आपको अकॉंट create करके दिखाऊंगी कि मैंने आपको अपकी information save करनी है यहां आपको full name then आपको यहां email address आपका mobile नंबर एंटर करना है then आपको यहां register mobile नंबर पर OTP चला जाएगा वह आपको यहां एंटर करना है then friends आपको यहां strong password create करना है यह मैंने create कर दिया और register कि हमारा account register हो गया है friends then आप मैं store कैसे list करें यह मैं दिखाऊंगी आपको store listing में जाना है then आपकी shop का name मैंने shop name डाल दिया then आपको यहां सब category आइट करनी है then friends आपको आपकी location set करनी है आपकी current location यह save हो जाएगी friends आपको यह location set कर से time आपकी mobile की location आउन रही नी चाहिए then save यह save हो गया friends then state state आपको select करना है यह मैंने state select कर लिया then आपको यहां आपकी city enter करनी है then आपका area आपका पुल address then आपको यहां आपका आधार कार्ड और पान कार्ड इंटर करना है friends आपका first option आधार कार्ड है अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप पान कार्ड भी डाल सकते है then state lessons आपको यहां डालना है then यहां आपके स्टोर की एक पोटो डालनी है and register friends से हमारी show register हो गई है subscription करेंगे तो यह customer आप में show होगी बिना subscription के कुछ नहीं होगा यह हो गया है action completed आपकी successful lease shop lease हो गई है then आपको एक्स्प्लोर पेज में जाना है आप यहां देख सकते हैं all orders, spending orders, confirm orders, delivered orders, total products आपको सबको दिखाई दे रहा है then उसके उपर आप red circle में 0 देख सकते हैं जो membership date आपको दिखाई दे रहा है अगर आप subscription करेंगे तो आपके subscription के date इधर दिखाई देंगे membership date then उसके उपर आप bell icon देख सकते हैं friends इसमें आपको हरतर है की notification मिल जाएगी then आप अपनी location टेक कर सकते हैं then यहां आपके brand यहां brand के बगल में तरी horizontal line देख रहा है friends आप जो green label देख रहे हैं यह active का है अगर आप किसी वज़य से जुटी पर हैं या आप दुकान open नहीं कर सकते तो आप in active कर सकते हैं अगर आप दुकान open रखना चाहते हैं आपकी shop open रखना चाहते हैं तो आप active भी कर सकते हैं then home page में आपको ही सब कुछ show होगा जो मैंने दिखाया then आपको profile set करनी है friends आपको यहाँ दो options में जाएंगे एक है delivery option एक है pick up option friends आप यहाँ देख करते हैं home and e kilometer are serving इसमें आप आपनी shop कितनी दूर तक दिखाना चाहते हैं industry आप यहाँ आप save पर सकते हैं आपकी हिसाब से kilometer की हिसाब से इमेने save कर दिया 9 kilometer then आप home delivery देना चाहते हैं आपने delivery option चूज़ किया हुआ है तो आपको यहाँ per kilometer delivery चारज़ दालने है then then आपको free delivery above आप कितने के खरीददारी के बाद free delivery देना चाहते हैं यह आपको इसमें डालना है मैं डाल देती हूँ मैंने डाल दिया देन अपडेट परेंट से हो गई हमारी प्रोफाइल सेट अपडेट हो गई है फेंड देन यहां मैं प्रोड़क्त आड़ करने से बारे में दिखा हूंगी आपको यहां प्रोड़क्त का लेव डालना है प्रोड़क्त आपको यहां ब्रोड़क्त में आपको यहां ब्रोड़क्त में यह कैसे यहां सेट आता है यह पीस के हिसाब से आता है यह आपको यहां डालना है यह डिपेंड करता है प्रोड़क्त पर यह मैंने जो आक्टिवा 5G डाला यह 32 के हिसाब से आता है एक पीस तो मैंने यहां पंटीज डाल दिया देन बैकेट क्लोस सब क्याटेगरी सब क्याटेगरी आपको यहां डालना है तू विलर देन आपको यहां ओरिजिनल प्राइज डालना है फ्रेंसिसका मैंने डाल दिया देन आपको आप ग्राह को कितने में बेचेंगे यह आपको यहां डालना है देन यूनिट में वही वन पीज देन स्टॉक में आपको आपके पास कितना स्टॉक बचा है यह आपको डालना है देन आप आपकी प्रोड़क्स के बारे में कुछ अच्छा सा डिस्क्रिप्शन राल से अकते हैं फ्रेंस यह डिपेंड घरता है आपकी उपर आप जैसा चाहें यहां टाइप कर सकते हैं मैंने ऐसे ही टाइप कर दिया धन आपको फोटो आड करनी है प्रोड़क्स की यह आट प्रोड़क्स यह अगर आप प्रोड़क्स डिलीट करना चाहते हैं या delete करना चाहते हैं अगर आपके पास out of stock हो गया है तो आप यहाँ delete भी कर सकते हैं delete भी कर सकते हैं friends अगर आप price edit करना चाहते हैं तो आप यहाँ edit भी option choose कर सकते हैं then orders में आपको यहाँ हर तरह की orders मिल जाएंगे all orders, spending orders, confirm orders, delivered orders then यहाँ आप previews set सकते हैं आपकी shop के बारे में लोगों की क्या राई यह आप यहाँ जान सकते हैं then subscription friends आपको आपकी shop का subscription करना है आप यहाँ बहुत से packages देख सकते हैं जैसे 30 days, 90 days, 180 days आप जितना एका चाहे उतना recharge कर सकते हैं friends आप जैसे mobile का recharge करते हैं वैसे ही आपको shop का भी recharge करना है यह मैं pay now पर click कर देती हूँ यह आपको बहुत सा options दिखाई देंगे friends जैसे की card, UPI, net banking wallet मैं wallet से करूँगी यह मैंने OTP एंटर कर देना है यह मैंने कर दिया यह हो गया action completed, payment successful friends यह हमारी shop registered हो गई है payment के बाब आप customer आप में आपकी store देख सकते हैं friends आप यह total subscribe days भी आप देख सकते हैं और reminding days भी आप यहाँ देख सकते हैं तो अगर आपको कोई product book करें तो इसे कैसे accept करना है मैं आपको दिखाऊंगी तो इसके लिए चलते हैं विदमिदास customer app में यह मैंने open कर लिया विदमिदास customer app friends साथ यह बहुत से source देख सकते हैं यह मैंने automobile पर click कर लिया देन आप यहाँ हमारी shop देख सकते हैं यह आ गई है friends हमारी shop यह मैंने open कर लिया then add successful added to cart यह cart में save हो जाएगा then मैं cart open कर लूँगी यहाँ आपको total price दिखाई देगा then check out मैंने office address पर लिए save रखा है तो मैंने office address चूश किया then continue यह हो गया friends हमारा order successful okay यह हमें order आ गया है friends मैं vendor app में access करने का दिखाऊंगी तो इसके लिए मैं vendor app open कर लूँगी आपको order में जाना है आप यहाँ देख सकते हैं friends हमारा आप आ गया है यहाँ आप accept कर सकते हैं reject कर सकते हैं और call ना भी कर सकते हैं तो मैं इसे accept दे देती हूं यह product को यह confirm orders में save हो जाएगा friends यह confirm orders में save हो गया है then आपने यह deliver कर दिया है आपने यह order complete कर लिया है तो यह completed पर आपको click करना है यह delivered orders में save हो जाएगा तो इस तरह से friends आप हमारे बिग मिदास vendor app में shop register कर सकते हैं और product add कर सकते हैं तो कैसा लगा यह video comment में जरूर बताएं और हमारे channel को like share करना ना भूले please like share and subscribe thank you thank you all of you